दोस्तों, खाम खामे में इंडिया की डाइवर्सिटी के चलते इतने नाटक करता था आपके सामने कि सलाम, नमस्ते, सत श्री अकाल, हेलो, स्वागत है आपका Bharat ek Mauj में। अब जबकि इंडिया चेंज हो चुका है, डाइवर्सिटी गई तेल लेने, तो मुझे इतनी मेहनत क्यों करनी है? मेरे को आपको सीधा बोलना है, आओ देखते हैं Bharat ek Mauj. दोस्तों, हुण ते मौजा ही मौजा, इस शो का नाम है Bharat ek Mauj और असली मौज तो अब हुई है। आप लोगों ने खबर पढ़ी होगी, देखी होगी, सुनी होगी कि बहुत सारे लोगों के सपने साकार हो गए। फाइनली Uttar Pradesh को इंडिया का स्मार्टेस्ट प्रदेश घोषित कर दिया गया है। ये मुमकिन हो पाया है सिर्फ मोदी जी की मदद से। मोदी जी के कार्यकाल में ये हुआ। हम तो बचपन से ये सपना देखते आते रहे कि कब Uttar Pradesh को स्मार्टेस्ट घोषित करा जाएगा। ये फाइनली अब हो गया, क्योंकि Uttar Pradesh मीलों आगे है, मीलों आगे है। Uttar Pradesh में मतलब बाकी का पूरा कंट्री लगा रहता है कि कोई क्राइम हो जाए तो कोर्ट वोर्ट के चक्कर में पड़ता है, पुलिस अरेस्ट करती है, कोर्ट में पेश करती है और फिर मुकदमे चलते हैं। Uttar Pradesh में इन फड्डों में नहीं पड़ना है यार, सीधा वहां वहीं के वहीं जजमेंट। Uttar Pradesh ने क्राइम को सॉल्व करने के नए आयाम इकट्ठे कर दिए हैं। आपको उन, उन्होंने वो बेंचमार्क स्थापित कर दिया है कि बाकी चीजें छोड़ो, केरला मैच नहीं कर सकता यार। केरला के होते हुए आप ये सोचो, एक क्लास के अंदर एक आ, केरला का बच्चा है जो पढ़ने में बहुत तेज है और एक यूपी का लौंडा है, हैं फाइनल एग्जाम में यूपी का लौंडा फर्स्ट आ गया। ये होती है स्मार्टनेस, और ये सब मुमकिन हुआ है मोदी जी के और योगी जी के आदर्श नेतृत्व में। अदरवाइज नहीं, अदरवाइज वो यूपी का लौंडा जो है ना हमेशा पीछे ही रहता है और केरला वाले उसको बेमतलब में बीट करते रहते हैं कि भाई हम हम ज्यादा पढ़े लिखे हैं, तू कम पढ़ा लिखा। फाइनली फाइनली कम पढ़ा लिखा has come out to be the smartest in the classroom.
देखिए, जीरो प्लस जीरो हमेशा जीरो होता है।
अब दोस्तों, क्योंकि Uttar Pradesh स्मार्ट घोषित हो चुका है, स्मार्ट नहीं sorry smartest, I am sorry Uttar Pradesh, I offended you by using the word smart, but I am with you. Smartest Uttar Pradesh, happy Uttar Pradesh is happy now. हाँ, स्मार्टेस्ट Uttar Pradesh में एक नया वो बना है कि भैया नया वो बनाया जा रहा है कि बच्चे पैदा करने के ऊपर लिमिट लगाई जा रही है कि आपने बच्चे पैदा करें तो आपको ज़रूरत से ज़्यादा बच्चे पैदा करें, ज़रूरत से ज़्यादा बच्चे पैदा करें तो आपको सरकारी नौकरी नहीं मिलेगी, आपको मतलब इलेक्शन इलेक्शन नहीं लड़ पाओगे। अब अब स्मार्टनेस क्या है इसके अंदर? स्मार्टनेस ये है कि जो लोग इस बारे में शोर मचा रहे हैं उनके खुद के बच्चे तो गिन लो यार।
अपने इतने सारे बच्चे पैदा करने के बाद अब ये कानून लेके आ रहे हैं। अब जैसे वो रवि किशन करके गोरखपुर से है, शायद एक्टर है, उसके खुद के चार बच्चे हैं, ठीक है, उसमें से तीन लड़कियां हैं और सबसे छोटा बेटा है। अब इसके आगे मुझे बताने की जरूरत नहीं पड़ेगी, है। अगर चौथी भी लड़की होती तो पांचवा भी होता फिर। तो ये लोग हैं जो भी ये शोर मचा रहे हैं कि बच्चे कम होने चाहिए। अच्छी बात है, पॉपुलेशन कुछ ज़्यादा हो रही है, लेकिन इसको स्मार्टली करना चाहिए। स्मार्टली Uttar Pradesh ने करके दिखाया कि हम तो करेंगे जितने पैदा हमें करने हैं, तुम्हें नहीं हम करने देंगे। तो ये ये this is called this is called smart governance जो Uttar Pradesh में हो रहा है, ये पूरे पूरे देश में होना होना चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम यह है, मेरे जैसे जो अहमक होते हैं उनको प्रॉब्लम यह है कि उधर तो आरएसएस और वीएचपी ये कहते हैं कि भाई हिंदुओं को पंद्रह पंद्रह बीस बीस बच्चे पैदा करने चाहिए, उधर तुम ये कानून लेके आ रहे हो कि भाई दो से ज़्यादा बच्चे नहीं होने चाहिए। तो अब यार बच्चा पैदा करने वाला कंफ्यूज है कि बीस या दो।
बुरा क्या है? पूरे देश में चर्चा है। Uttar Pradesh अकेले की आवश्यकता नहीं है कि जनसंख्या नियंत्रण कानून लागू हो, पूरे देश की आवश्यकता है और हर प्रदेशों की जवाबदारी है।
दोस्तों, हमारे देश के अंदर इतने जागरूक नागरिक हैं, इतने कंसर्न नागरिक हैं जो बार बार ये बोलते रहते हैं कि इंडिया में सिर्फ चार परसेंट लोग ही टैक्स देते हैं, टैक्स भरते हैं, और तो फिर सरकार पेट्रोल का दाम ना बढ़ाए, डीजल का दाम ना बढ़ाए बढ़ाए तो क्या करे, क्योंकि सरकार के पास पैसे कहाँ से आएंगे जब पब्लिक टैक्स ही नहीं देती है। तो पॉइंट है, वो जो इनडायरेक्ट टैक्सेस जो हम जो भी खरीद फरोख्त करते हैं उसमें जो बढ़ते हैं वो छोड़ो उनको, उनकी बातें करना नहीं चाहते हैं लोग, रहने दो, क्योंकि उनको लगता है टैक्स तभी होता है जब आप खुद जाके पीएम केयर फंड में जाके दोगे, उसको ही टैक्स बोलते हैं। तो चार परसेंट लोग बोल रहे हैं कि, कि चार परसेंट लोग ही टैक्स देते हैं, तो सरकार पैसा कहाँ से लेके आए, तो पेट्रोल के दाम तो बढ़ाने ही पड़ेंगे। लॉजिक है, except that this logic is not coming out of the smartest state Uttar Pradesh, it is coming out from all over India, क्योंकि इस इस किस्म के जो इंटेलेक्चुअल्स हैं वो हमारे मुल्क में भरे पड़ गए हैं। लेकिन इन सब के बीच में Baba Ramdev को टैक्स एग्जेम्पशन मिला हुआ है। Baba Ramdev टैक्स नहीं भरेगा, मतलब करोड़ों के अंपायर का मालिक वो टैक्स नहीं भरेगा। लेकिन ये स्मार्ट इंडियन चाहते हैं कि वो नीचे से लेके ऊपर तक, गरीब से लेके मिडिल क्लास तक, फर्स्ट फ्लोर से लेके टॉप फ्लोर तक सबसे टैक्स भरवाएं, ताकि पेट्रोल और डीजल के दाम कम हो। अदरवाइज सरकार के पास पैसा कहाँ आएगा, क्योंकि सरकार यार, सरकार के पास पैसा कहाँ से आएगा? सरकार तो बहुत गरीब है, क्योंकि हम पैसे नहीं देते सरकार को। Baba Ramdev को टैक्स एग्जेम्पशन मिलना ही चाहिए, क्योंकि इतना रिवॉल्यूशनरी काम वो बंदा कर रहा है। उस बंदे ने एलोपैथी को चैलेंज कर दिया, उस बंदे ने आपकी ट्रेडिशनल कन्वेंशनल मेडिसिन को चैलेंज कर दिया, उस बंदे ने यह दिखा दिया कि डॉक्टर टर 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 मर रहे हैं, हैं? उसने ये दिखा दिया कि मेरे पास ही इलाज है। पूरी दुनिया को एक्चुअली Baba Ramdev को टैक्स एग्जेम्पशन देना चाहिए। Baba Ramdev को तो दुनिया में किसी भी कंट्री में बिना वीजा के ट्रैवल करना अलाउ होना चाहिए, और वहां जाके वो ये टांग यहां डाल के बेटा ये यहां इधर उधर उल्टा सीधा करके गांठ बांध देनी चाहिए उसको पूरी दुनिया को। Baba Ramdev is a legend. I love you Baba Ramdev.
इनकम टैक्स विभाग ने पूरी तैयारी कर ली है Baba Ramdev को घेरने की, बाबा के ट्रस्ट को मिल रही है टैक्स छूट, उसे खत्म करने की।
दोस्तों आपको तो पता ही है इंडिया में टैलेंट की कोई कदर है ही नहीं, और इंडिया में जो है लोग, जो टैलेंटेड लोग होते हैं वो यहाँ से बाहर भाग जाते हैं। अब जैसे कि मेहुल चौकसी को ही ले लो, टैलेंटेड तो है ही, ललित मोदी, ये सब लोग, ये सब टैलेंटेड लोग हैं, हैं इनको हम बोलते हैं वेंचर कैपिटलिस्ट, इनको बोलते हैं जो थॉट लीडर्स, ये हैं। ये लोग यहाँ से पैसे लेके बाहर गए, बाहर जाके जब पकड़े गए तो वहां जाके इनको मेडिकल ग्राउंड्स पे बेल मिली। इंडिया में आप लोग रट लगा के बैठे हुए, फादर स्टैन स्वामी को बेल नहीं मिली, स्टैन मेडिकल ग्राउंड्स पे बेल नहीं मिली और वो बेचारे जेल में ही मतलब फौत हो गए और जो है उनको पार्किंसन था। ये टैलेंट क्या था फादर स्टैन स्वामी में, जो मेहुल चौकसी, चौकसी में टैलेंट है, दोनों को कंपेयर करो। फादर स्टैन स्वामी ने किसी का पैसा चुराया? नहीं चुराया ना, जीरो। किसी के पैसे मारे? जीरो। देश को चूना लगाया? जीरो, कुछ नहीं। फिर आप कह रहे हो कि उनको बेल नहीं मिल रही मेडिकल ग्राउंड पे और मेहुल चौकसी को बेल मिल गई मेडिकल ग्राउंड पे। मेहुल चौकसी को मेडिकल ग्राउंड पे इंडिया से बाहर बेल मिली है, इंडिया में नहीं, क्योंकि उसमें इतना टैलेंट था कि वो अपना टैलेंट के साथ अपना यहाँ से पैसा पूसा लूट पाट के वो चला गया। And everybody deserves a fair trial, if not in India then at least Dominica में तो मिले।
हमारे देश के यही लोग जो आज स्टेन स्वामी की मृत्यु पर आंसू बहा रहे हैं, कभी वीर सावरकर के लिए उन्होंने एक आंसू तक नहीं बहाया।
दोस्तों हमारे मुल्क में एक एक्टर हैं Kareena Kapoor Khan. जब भी वो उन वो उनके यहाँ कोई बर्थ होता है तो पूरा नेशन जो है ना it gets involve. उनकी पर्सनल ज़िंदगी के अंदर के बच्चे का नाम ये क्यों रख दिया, लव जिहाद हो रखा है, फलाना हो रखा है, ढिमका हो रखा है, ये सब हो रखा है। तो करीना कपूर जो है, whenever she procreates the entire country, उनको लगता है कि वो एक वो डिज्नीलैंड की एक जॉय राइड पे जा रहे हैं और सबको मतलब उल्टियाँ करनी है, तो वो करते हैं। अब करीना कपूर ने अभी क्या किया कि उन्होंने अपने एडवांस स्टेज ऑफ प्रेगनेंसी में एक फोटो लगा दी जिसमें कुछ लिख दिया प्रेगनेंसी बाइबल या कुछ ऐसे करके, कुछ बाइबल वर्ड था उसके अंदर। इससे जो क्रिश्चियन धर्माधिकारी हैं वो पिनक गए, कहते हैं हमारे सेंटिमेंट्स हर्ट हो रहे हैं और ये क्रिश्चियनिटी को जो है गलत उसमें दिखाया जा रहा है। मतलब आपके सेंटिमेंट किस चीज़ से हर्ट हो रहे हैं? एक तो धर्म ना धर्मा धर्माधिकारियों से परेशान है, हैं धर्म अपने आप में तो कोई एंटिटी है ही नहीं, लेकिन ये धर्माधिकारी जो हैं इनसे कोई ये पूछे कि अगर करीना कपूर ने ये लिख दिया कि उसमें प्रेगनेंसी बाइबल या कुछ कुछ ऐसा करके कुछ लिखा है, इसमें आपके सेंटिमेंट किस चीज़ से हर्ट हो रहे हैं? प्रेगनेंसी से या प्रोक्रिएशन से है? एंड जबकि पूरी की पूरी बाइबल जो है वो जीसस के जन्म के ऊपर ही, उसके ऊपर इतने इतने इतना बड़ा एक माहौल है, इतनी बड़ी कहानी है, हैं? आपको किस बात से प्रॉब्लम हो रही है यार? एक तो ये धर्म के ठेकेदार भैया, जीने दो करीना कपूर को और बाकी लोगों को भी जीने दो। तुम बात बात पे तुम्हारे सेंटिमेंट्स क्यों हर्ट हो जाते हैं? तुम्हारा धर्म इतना कच्चा क्यों है? धर्म कच्चा नहीं है, तुम लोग जो ना थोड़े थोड़े कुछ ज्यादा ही सेंसिटिव हो इस बात पे। क्या
यहाँ पर Kareena Kapoor Khan loves every religion except the Sanatan Dharma. That's the only thing that can be concluded from her activities.
तो स्मार्ट प्रदेश में दोस्तों, अभी आपने खबर पढ़ी होगी, al qaeda का एक मॉड्यूल पकड़ा गया है। मतलब यूपी कोई बॉर्डर स्टेट नहीं है कि भाई ऐसे घुस के आ गए और पता ही नहीं चला किसी को। यूपी सेंट्रल इंडिया है, हार्ट ऑफ इंडिया। Al qaeda वहां पे मॉड्यूल चला रही थी। अब ये कुछ जो जो नौसखी लोग हैं, जिन जिन लोगों को मतलब हर चीज़ में ऐ भी निकालना लगेंगे, वो तो ये बोलने लग जाएंगे कि वहाँ तक पहुँचे कैसे, हमारी इंटेलिजेंस क्या कर रहा था और जो है हमारी फोर्सेस क्या कर रही थी और रॉ क्या कर रहा था, आईबी क्या कर रहा था, वहाँ तक मॉड्यूल पहुँचा कैसे। आप इन चक्करों में लगे रहो। लेकिन एक स्मार्ट प्रदेश की स्मार्ट पुलिस क्या करती है, उन्होंने जाके पकड़ के मॉड्यूल को ध्वस्त किया। I am so proud of Uttar Pradesh police, I am so proud of Uttar Pradesh. It has to be the smartest state in the country के आगे al qaeda वहां वहां पे कैसे आया वो सब छोड़ो, हम इसका भांडाफोड़ करेंगे। और उन्होंने भांडाफोड़ कर दिया। अब कौन पकड़ा गया, कैसे पकड़ा गया, उसके पास क्या मिला, उसको किसने बता दिया कि ये al qaeda है, इस चक्कर में ही हमारे देश के बुद्धिजीवी और ये पढ़े लिखे लिबरल लोग लगे रहेंगे इसमें। UP Police ने अपना काम किया, salute sir.
Now that you have preempted an attack, you are accusing the government of malfeasance. It is damned if you do and damned if you don't.
तो दोस्तों ये था इस बार का Bharat ek Mauj. लेकिन आपको एक बात बता दूं, डॉक्टर्स और ये जो एलोपैथी वगैरह प्रैक्टिस करते हैं ना, फालतू टर्टर डॉक्टर टर्टर, ये बोल रहे हैं कि थर्ड वेव is imminent है। मैं आपको बता रहा हूं कि इनकी बातों पे वैसे तो कोई क्या कौन कौन कोई क्या भरोसा करे, क्योंकि Coronil है ना हमारे पास तो। लेकिन अगर थर्ड वेव से आपको आपको शक है कि थर्ड वेव आ रही है नहीं आ रही है, तो मैं इस बारे में कुछ नहीं कहूंगा। मैं खाली ये बोलूंगा कांवड़ यात्रा तो हो ही रही है।
रे जनता ऊंच नीच के पापड़े में लड़ते पड़ते गोल, फिर भी बाज न आए बंदर बाट के झोल। संत मंत्री पुलिस कलेक्टर सभी कड़ा माडोल, ज्ञान में खोट न आए Bharat ek Mauj. रे पीटी उषा पीछे छोड़े मलिया मोदी मेल,
चौकीदार जो दिन में सो गया
बन गए देश की रेल। अरे चटनी एक ऐसी भैया स्वाद सभी सभी रोल, मजे में फिर भी ले चटकारे Bharat ek Mauj.
अरे चड्डी गई खजूर पे और मौसम हो गया है सोस। महाभारत के काल में हो गई इंटरनेट की खोज। पहलू का सिमर अकबर मांगे जान के भिक्षा रोज। अरे काठ के उल्लू बन गए राजा Bharat ek Mauj. अरे मन की बात करे अरे संडे बिना किसी के रोक।
आम नागरिक कुछ भी बोले,
लो आ गई
जन कीड़ों की फौज।
अब देश में पढ़ना लिखना हो गया टैक्स पेयर पे बोझ, पर कावड़ियों पे फूल की चादर Bharat ek Mauj. अरे Bharat ek Mauj, अरे Bharat ek Mauj, अरे Bharat ek Mauj, अरे Bharat ek Mauj.
अरे।